देश भर की हजारों आशा कार्यकर्ता और सहायिका न्यूनतम वेतन समेत कई अन्य मांगों को लेकर राजधानी दिल्ली पहुंची। ये सभी वर्कर्स सीटू से जुड़े ASHA workers and facilitator federation of India यानी कि ए डब्ल्यू एफ एफ आई के आह्वान पर संसद भवन के पास जंतर मंतर पर एकत्रित हुई। आशाओं ने अपनी इस रैली को संघर्ष रैली का नाम दिया, जिसमें कम से कम सत्रह राज्यों की दस हजार से ज़्यादा आशा कार्यकर्ता और फैसिलिटेटर आज सामाजिक सुरक्षा, पेंशन नियमितीकरण और न्यूनतम वेतन छब्बीस हजार रुपये प्रति माह जैसी मांग को लेकर जंतर मंतर पर एकजुट हुई। बिहार के गया जिले से आई गीता कुमारी ने कहा कि हम आज बीस से ज़्यादा घंटे काम करते हैं, लेकिन शुरुआत में हमारा काम सिर्फ जच्चा बच्चा की देखभाल करना था, लेकिन हमारा काम लगातार बढ़ रहा है, मानदेय नहीं बढ़ रहा है। आज भी हमें सिर्फ दो हज़ार रुपये मिलते हैं। दो हज़ार में एक आदमी का भी पेट भरना मुश्किल है। हम आपको बता दें कि एक आदमी का पेट भी जो है नहीं भरता है, लेकिन सरकार के मुताबिक हम उससे घर जो है कैसे चला लेंगे। फेडरेशन ने अपने बयान में कहा कि सभी राज्यों से लामबंदी के कोटे को पार करते हुए इस भारी लामबंदी ने मोदी सरकार के खिलाफ गुस्से को दर्शाया है। इससे नाराज देखिए पुलिस और प्रशासन ने कार्यक्रम कुछ समय से पहले ही बंद कराने का प्रयास किया। कार्यक्रम की शुरुआत में सांस्कृतिक कार्यक्रम हुए। विभिन्न राज्यों में संघर्षों के दौरान बनाए गए गीत प्रस्तुत किए गए, जिससे प्रतिभागियों में उत्साह भर गया। बिहार के ही सारण जिले के आई नाजमा खातून ने कहा कि मैं सत्रह साल से आशा कार्यकर्ता हूं, लेकिन आज भी हमें दो हज़ार ही मानदेय मिलता है। ये कैसा न्याय है? आज जब भी कोई खतरनाक बीमारी आती है तो सबसे पहले हमें ही उसका सामना करना पड़ता है। कोरोना में जब नेता और बड़े अफसर अपने घरों में बंद थे, तब हम घर घर जाकर प्रवासी मजदूरों का सर्वे कर उनकी देखभाल करते थे। पोलियो से भी लड़ाई हमने लड़ी और आज देश पोलियो मुक्त हो गया है। आशा संघर्ष रैली का उद्घाटन सीटू के महासचिव तपन सेन ने किया। उन्होंने आशा कार्यकर्ताओं को राज्य स्तर पर उनके शानदार संघर्षों के लिए बधाई दी। तपन सेन ने उनसे राष्ट्रीय स्तर पर संघर्ष तेज करने के लिए कहा। इसके अलावा उन्होंने सरकार पर कॉरपोरेट सांप्रदायिक गठ गठजोड़ का गंभीर आरोप लगाया। ए डब्ल्यू एफ I के अध्यक्ष पी पी प्रेमा ने अध्यक्ष भाषण दिया। फेडरेशन की महासचिव मधुमिता बंदोपाध्याय ने मुद्दों और मांगों के चार्टर और फेडरेशन के अब तक के संघर्षों और उपलब्धियों के बारे में बताया। रैली को ए आई के एस के कोषाध्यक्ष पी कृष्ण प्रसाद, ए I W के महासचिव वी वेंकट, एस के एम के नेता हन्ना मोल्ला, एडवा नेता सबिता सहिता भाईचारा संगठनों के नेताओं ने संबोधित किया। इसके अलावा M D M W F I के महासचिव जय भगवान और A I F A W H के अध्यक्ष उषा रानी ने आशा कार्यकर्ताओं के संघर्षों के प्रति एकजुटता व्यक्त करते हुए पूरे देश में जमीनी स्तर पर स्कीम वर्कर्स आंदोलन को मजबूत करने का आह्वान किया।
बी बैंटक ने केंद्र सरकार को घेरते हुए कहा कि सरकार हर चुनाव में कहती है, अब की बार डबल इंजन सरकार, लेकिन हम यहाँ उन्हें बताने आए हैं कि उनके डबल इंजन से मुकाबला करने के लिए हमारा ट्रिपल इंजन तैयार है। मजदूर, किसान और खेत मजदूर ये तीनों मिलकर उनकी राजनीतिक और पूंजीवाद के गठजोड़ को ठहराएंगे, हराएंगे। इस संघर्ष में रैली पंजाब से दो गैर संबंध यूनियन और यूपी से भी एक यूनियन शामिल हुई। पंजाब के मोगा से आई मनदीप कौर ने कहा कि हम 24 घंटे ऑन ड्यूटी होते हैं, लेकिन सरकार हमारा मानदेय नहीं बढ़ाती है, बल्कि सरकार जो मानदेय हमें देती है वो इतना कम है कि जिसमें आप कुछ कर नहीं सकते। उत्तराखंड के टिहरी जिले से आई एक आशा कार्यकर्ता ने कहा, जिसकी नाम है जत्था मोदी सरकार के खिलाफ नारेबाजी करते हुए रैली स्थल पर पहुंचा और जत्थे में शामिल कार्यकर्ताओं ने बताया कि उन्हें पहाड़ों पर काम के दौरान खतरनाक स्थिति में काम करना पड़ता है। वे बताती है कि उन्हें देर रात तक डिलीवरी के समय जाना पड़ता है। उनके यहाँ से अस्पताल 40 किलोमीटर दूर है। इस दौरान कोई हादसा होता तो प्रशासन अपना पल्ला झाड़ लेता। AWFFI के राष्ट्रीय सचिव सुरेखा ने समापन भाषण दिया और कार्रवाई की रूपरेखा की घोषणा की। सुरेखा ने न्यूज़ क्लिक से बातचीत में कहा कि आशाएं इस देश के स्वास्थ्य व्यवस्था की रीढ़ की हड्डी है। आज के हेल्थ इंडेक्स में बढ़ोतरी दिखाता है कि आशाओं ने अपनी मेहनत से देश की सेवा की है। सरकार भी इसे समय समय पर मानती रही है। कोरोना काल के बाद विश्व के संगठनों ने भी हमारे काम की तारीफ की, लेकिन सरकार ने हमारे मानदेय में बढ़ोतरी नहीं की है। और आशा कार्यकर्ता के सचिव सविता ने कहा कि आज हम अपने वर्कर होने का अधिकार और न्यूनतम वेतन छब्बीस हजार की मांग करने आए हैं। देश भर में आशा सड़कों सड़कों पर हैं। बीते दिनों हरियाणा में आशाओं ने ऐतिहासिक तिहत्तर दिनों की हड़ताल की और जीती। इसी तरह बिहार में भी बत्तीस दिनों की हड़ताल हुई थी। अभी भी महाराष्ट्र की आशाएं संपूर्ण हड़ताल पर है। यही हाल जम्मू कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक है। हम अलग अलग राज्यों में आंदोलन करते हैं तो सरकार कहती है कि ये केंद्र की योजना है। इसीलिए हम आज केंद्र सरकार को अपनी मांग बताने और चेतावनी देने आए हैं कि वो हमारी मांगों पर जल्द से जल्द सुनवाई करे, नहीं तो हम भविष्य में और मजबूत आंदोलन करने को मजबूर होंगे। आशा वर्कर की संघर्ष रैली में शामिल आशा कार्यकर्ताओं और संगठनों ने मोदी सरकार की नीतियों के खिलाफ घर घर जाकर अभियान चलाने और 26 से 28 नवंबर 2023 को विभिन्न राज्यों की राजधानी में मजदूर किसान महापड़ाव में शामिल होने का आह्वान किया।